नमस्कार साथियों, BBTChannel में आपका स्वागत है। साथियों, सुहलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय ओमप्रकाश राजभर ने मुरादाबाद में उत्तर प्रदेश के मंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह के साथ चाय क्या पी ली, अफवाहों का बाजार गर्म हो गया है। पिछले दिनों माननीय ओमप्रकाश राजभर जी मुरादाबाद गए हुए थे। वहाँ सुहलदेव भारतीय समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं की बैठक थी, सम्मेलन था। उस सम्मेलन को संबोधित करने माननीय ओमप्रकाश राजभर जी वहाँ गए हुए थे और प्रोग्राम के बाद मुरादाबाद में उत्तर प्रदेश के पंचायती राज्य मंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह जनपद में मौजूद थे और उन्हें पता चला तो उन दोनों की मुलाकात एक स्थान पे हुई और लगभग आधे घंटे दोनों ने आपस में बातचीत की। अब इसकी खबर जब फैली है तो काफ़ी इसकी चर्चा होने लगी राजनीतिक हलकों में कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार को दिन रात पानी पी पी के कोसने वाले ओमप्रकाश राजभर जी, दूसरी तरफ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाके भारतीय जनता पार्टी के एक कद्दावर मंत्री से मिलते हैं। यहाँ हम ये बता दें कि चौधरी भूपेंद्र सिंह जी माननीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के बहुत खास आदमी माने जाते हैं और जब उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल में माननीय ओम प्रकाश जी कैबिनेट मिनिस्टर थे तो चौधरी भूपेंद्र सिंह जी से इनकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। तो हो सकता है कि उस दोस्ती के कारण शिष्टाचारवश माननीय ओमप्रकाश राजभर जी उनसे मिलने गए हों। लेकिन दूसरी तरफ एक बात जो चर्चा में है कि क्या भारतीय जनता पार्टी ने अभी माननीय ओमप्रकाश राजभर का पीछा नहीं छोड़ा है। भारतीय जनता पार्टी अभी भी माननीय ओमप्रकाश राजभर के पीछे लगी हुई है उनका समर्थन प्राप्त करने के लिए। तो इस पे ज़्यादा चर्चा ये हो रही है कि बहुत शीघ्र ही उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल का भी विस्तार होने वाला है और माननीय ओमप्रकाश राजभर जी की जो मांगे हैं, जिन मांगों को लेके वो भारतीय जनता पार्टी से समझौता किए थे और वो मांगे किसी कारणवश भारतीय जनता पार्टी पूरा नहीं कर पाई, तो उनसे बात हो सकती है और उनकी जो मांगे जायज़ हैं, अधिकांश मांगे, उनको मान ली जाए, फिर उनसे झगड़ा क्या रह गया। और उनका संघर्ष इन्हीं मांगों के लिए है और जो सरकार आएंगी वही यह मांग पूरा भी कर सकती है। तो अभी भारतीय जनता पार्टी के लोगों का कहना है कि अभी तो हम गवर्नमेंट में हैं, उनकी बात मान लेंगे और उससे फिर साथ अगर आ जाते हैं तो 2022 के चुनाव में एक अच्छी खासी ताकत भारतीय जनता पार्टी को मिल जाएगी। लेकिन जिस तरह से ओमप्रकाश राजभर जी का बयान और जिस तीखापन से उनका बयान आ रहा है, उसको देखते हुए ऐसा कुछ नहीं दिखाई देता। लेकिन राजनीति में कुछ भी हो सकता है, यह भी सही है। राजनीति में कुछ भी हो सकता है, यह भी सही है। और माननीय ओमप्रकाश राजभर का संघर्ष जिन मांगों को लेके है तो वो तो सरकारें ही पूरा कर सक, कहीं भी और नहीं हो सकती। तो अगर जो वर्तमान सरकार है उनकी मांग मान ले, ये तो इनके सहयोगी भी रहे हैं, तो उनके फिर बात आगे बन सकती है, ऐसा इसमें राजनीतिक लोगों का कहना है। हमारा इसमें अपना कोई मत नहीं है साथियों। हम तो जो वहाँ मुलाकात हुई है और मीडिया पे अखबारों में जो खबर आई है तो उसको आप तक हमारे पहुँचाया है कि राजनीति में बड़ी संभावना होती है। और आप देखे होंगे कि इस बीच समाजवादी पार्टी के मुखिया माननीय अखिलेश यादव जी का भी बयान आ गया कि हम छोटे छोटे दलों से समझौता करेंगे, कभी करेंगे, अब अभी तो पता नहीं, लेकिन वो बयान आता जा रहा है। तो वो छोटे दल माने कौन? सारे दल तो माननीय ओमप्रकाश राजभर जी के साथ हैं और लगभग दस दल माननीय ओम प्रकाश जी के साथ हैं, तो इनके लिए ही ये इशारा है। तो लेकिन इशारा इशारा से तो कुछ होना नहीं है। जिनको भी और श्री ओम प्रकाश राजभर से समझौता या कोई बात करनी होगी, अब समय नहीं बचा है, अब बहुत जल्दी करना होगा। और हमें ऐसा लगता है कि पंद्रह बीस दिन के अंदर स्थिति पूरी तरह साफ हो जाएगी कि माननीय ओम प्रकाश राजभर जी किधर रहते हैं, उधर जिस दर चले जाएंगे उत्तर प्रदेश में उधर पलड़ा भारी हो जाएगा। अगर समाजवादी पार्टी से इनका समझौता हो जाता है तो निश्चित रूप से समाजवादी पार्टी की सरकार बन जाएगी 2022 में। और अगर भारतीय जनता पार्टी की तरफ जाते हैं तो वो भी अपना तो चाहत उनकी है ही है। बहुजन समाज पार्टी ने पहले ही स्पष्ट कर दिया है कि हम अब समझौता किसी से नहीं करेंगे। तो बहुजन समाज पार्टी की क्या ताकत है ये किसी से छिपा नहीं है, ये उनका अपना आउटलुक है। जो भी स्थिति हो सकता है कुछ ताकत बढ़ाने का कोई रणनीति वो बनावें। बस साथियों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हों तो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much.